हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं एक बार फिर आपके सामने और आज हम अपनी उसी क्लास के आगे का डिस्कशन शुरू करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि लास्ट क्लास के अंदर हमने कुछ फाउंडेशन के बेसिक के बारे में बातें की थी। मैंने आपको कोर्स कंटेंट भी दिखाया था कि क्या-क्या चीज़ें CA FOUNDATION के कोर्स में आती हैं। तो ये वीडियो उसी के आगे कंटिन्यूशन में चलेगी, जिसके आगे हमने जो बेसिकली अगर आपने हमारी ये पहली, पहली वीडियो आप देख रहे हैं तो आपको एक और काम करना होगा कि हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहली वीडियो का लिंक डलवा देंगे ताकि आप उसको भी पहले देख पाएँ। आपका एक रेगुलरिटी के साथ और कंटिन्यूशन में देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पहले हमने वो वीडियो रिकॉर्ड की है तो वो आपका पूरा एक पैटर्न प्रिपेयर करेगी, उसके बाद ही आप इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। मैं एक बार आपको अपनी स्लाइड्स के अकॉर्डिंग दिखा दूं कि मैंने लास्ट क्लास में या लास्ट वीडियो में क्या-क्या चीज़ें आपको बताने की कोशिश की थी। बेसिकली हम आपके सामने जो ये लेकर आ रहे हैं एक तरह से डेमो लेक्चर्स हैं जो आपके CA FOUNDATION कोर्स के लिए अवेलेबल किए जा रहे हैं। हमारा CA FOUNDATION का कोर्स जल्द ही स्टार्ट होने वाला है, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे इन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, डिटेल वहाँ से मिल ले सकते हैं आप और आप हमारे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। तो पहले एक बार देखें कि हमने लास्ट क्लास में क्या किया था। तो आइए मेरे साथ एक बार हमें आपको दिखाता हूँ कि हमने लास्ट क्लास में क्या किया था। मैंने आपको accounting के प्रोसेस के साथ स्टार्ट कराया था। उस accounting के प्रोसेस के साथ मैंने आपको बताया कि सबसे पहले क्या करना होता है, ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करना होता है। आइडेंटिफाई करेंगे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और इवेंट को। मैंने आपको एक बात और बताई थी कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन का मतलब होता है जिससे फाइनेंशियल रिसोर्सेज में चेंज आता है, और इवेंट का मतलब जो है जिससे फाइनेंशियल रिसोर्सेज में चेंज नहीं आता है। लेकिन ये वो ही हो सकती हैं जो आप मेजर कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ मनी। अगर कोई ट्रांजैक्शन या इवेंट मनी टर्म्स में मेजर नहीं हो सकता तो वो हमारी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं हो सकता। दूसरा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे पास था वो था रिकॉर्डिंग का। रिकॉर्डिंग करेंगे हम कहाँ पर? जर्नल में। जर्नल में एक और बात बोलते हैं, जर्नल का एक और नाम था original book of entry. Original book of entry में आप जर्नल एंट्री की हेल्प से आप बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे। जर्नल एंट्री को बुक्स में रिकॉर्ड करने के लिए आपको चाहिए rules of debit and credit. उसके बारे में भी मैंने बात की थी, बट मैं पहले का प्रोसेस पूरा कर लूँ उसके बाद ही उसके बारे में बात करूंगा। फोर्थ हमारे पास पॉइंट था क्लासीफाई करना। जर्नल एंट्री को लेजर में जब पोस्ट करते हैं, एक लेजर अकाउंट में पोस्ट करते हैं तो उसे बोलते हैं क्लासीफाई करना। उसके बाद हमारे पास आता है नेक्स्ट स्टेप समराइजिंग। समराइजिंग का मतलब होता है कि आप एक ट्रायल बैलेंस बनाएंगे और ट्रायल बैलेंस की हेल्प से आप अपने पास बनाएंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दो चीज़ें आती हैं, इनकम स्टेटमेंट और पोजीशन स्टेटमेंट। इनकम स्टेटमेंट से आपको पता चलता है कि आपके बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस क्या है, और पोजीशन स्टेटमेंट से आपको पता चलता है कि आपके बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है। जब ये चीज़ें आपको पता चल जाती हैं तो आप क्या करते हैं, उनका एनालिसिस शुरू करते हैं। जो हमारा सिक्स प्रोसेस है, सिक्स स्टेप है एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन का। और उसके बाद जब हम एनालाइज कर लेते हैं कि क्या चीज़ें रही, जो मैं आपको मैंने एग्जाम्पल दिया था, एक्सरे वाला एग्जाम्पल दिया था, आपको याद है? एक्सरे वाला एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, जैसे डॉक्टर देख लेता है कि इस एक्सरे में क्या कमियां हैं, इस तरह से हम अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखकर बता देते हैं कि इसमें क्या-क्या कमियां हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या प्रॉफिट है, क्या लॉस है, वगैरह वगैरह। उसके अलावा हम फिर अपने पास नेक्स्ट पॉइंट ले जाते हैं, क्या उसको करते हैं कम्युनिकेट। किसको कम्युनिकेट करते हैं? यूजर्स को कम्युनिकेट करते हैं।
यूजर्स हमारे दो तरह के हो सकते हैं, इंटरनल यूजर और एक्सटर्नल यूजर। इंटरनल में आते हैं हमारे ऑनर्स, management और एम्प्लॉयज एंड वर्कर्स। उसके अलावा हमारे पास हैं एक्सटर्नल यूजर्स के अंदर हमारे banks and financial institutions, creditors, government, resources, researchers, consumers, public और इन्वेस्टर्स एंड पोटेंशियल इन्वेस्टर्स। इसके बाद मैंने आपके साथ कुछ एग्जाम्पल लेकर बातों को शुरू किया कि गुड्स परचेज की एंट्री क्या होती है, फर्नीचर परचेज की एंट्री क्या होती है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस क्या होते हैं। तो मैंने एक और चीज़ अच्छी बताई थी आपको कि गुड्स परचेज करना हमारे लिए एक्सपेंस है या एसेट है। जैसे कि अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था गुड्स जब हम परचेज करते हैं तो वो हमारे लिए एक्सपेंस की तरह होता है, और गुड्स परचेज करने के बाद जो गुड्स अनसोल्ड रह गए, जिनको आप नहीं बेच पाए, वो गुड्स आपके लिए स्टॉक की फॉर्म ले लेते हैं, जिसको आप एसेट की तरह बोलते हो। और इसकी एक दो एंट्री पास कर सकते हो, दो तरह से एंट्री पास कर सकते हो, closing stock account debit to trading account और closing stock account debit to purchases account. इस तरह से हमने काम किया था। उसके बाद मैंने आपसे कहा कि चलो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक सिखाता हूँ, rules of debit and credit सिखाता हूँ। और rules of debit and credit सिखाने के लिए मैंने आपको सिखाया दो तरह की बातें। पहली बात ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन है, दूसरी हमारी मॉडर्न क्लासिफिकेशन है। ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन की बात करूँ तो वो पुराना तरीका था, मैं आपको नाम आज बोल देता हूँ, मैंने उस दिन नाम भी नहीं बोले थे, रियल पर्सनल नॉमिनल accounts. आपने वैसे पढ़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं आपको पढ़ाऊंगा मॉडर्न क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग। और मॉडर्न क्लासिफिकेशन बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल, सिर्फ पांच चीज़ें। कौन कौन सी पांच चीज़ें? Asset, expense, liability, income, capital. और ये पांच ही क्यों हैं? क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि जो अल्टीमेट आउटपुट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट की फॉर्म में, उसके अंदर पांच चीज़ें तो आती हैं। एसेट, लायबिलिटी, कैपिटल आता है बैलेंस शीट के अंदर, इनकम एक्सपेंस आते हैं आपके trading and profit and loss account के अंदर। तो इसके अकॉर्डिंग आपके पास एसेट एक्सपेंस के बैलेंस होते हैं डेबिट, लायबिलिटी इनकम कैपिटल के बैलेंस होते हैं क्रेडिट, एल आई सी। मैंने ये बताया, शॉर्टकट भी बताया था आपको इसका। और उसके बाद अगर इनमें हम इंक्रीज करें तो सेम ऑर्डर में इंक्रीज होगा, अगर हम डिक्रीज करेंगे तो रिवर्स ऑर्डर हो जाएगा और ये डेबिट का क्रेडिट हो जाएगा, क्रेडिट का डेबिट हो जाएगा। फिर मैंने आपके साथ इनकी एंट्रीज को लेकर डिस्कशन किया था कि फर्नीचर परचेज की एंट्री क्या होती है, और उसके बाद फर्नीचर परचेज में दो एस्पेक्ट सोचने हैं। डुअल एस्पेक्ट समझना बहुत ज़रूरी है। जब आप डुअल एस्पेक्ट समझ जाएंगे तो उसके अकॉर्डिंग आपको चाहिए होगा कि आपका इंक्रीज डिक्रीज किस तरह से हो रहा है। जब हम फर्नीचर परचेज करते हैं तो फर्नीचर इंक्रीज होता है और कैश डिक्रीज होता है। तो फर्नीचर इंक्रीज कैश डिक्रीज के बेसिस पर आपको चाहिए कि उसका डेबिट क्रेडिट को ढूंढें। फर्नीचर इंक्रीज में एसेट इंक्रीज होगी तो एसेट को डेबिट करेंगे, कैश डिक्रीज होगा तो आप अपने पास कैश को क्रेडिट करेंगे। तो एंट्री बनी थी furniture account debit to cash account. जब मैंने गुड्स परचेज की बात की तो गुड्स परचेज के अंदर आपके पास आया कि गुड्स परचेज करना आपके लिए क्या है, एक्सपेंस है। और जब गुड्स परचेज करना एक्सपेंस है तो एक्सपेंस का बैलेंस क्या होता है, एक्सपेंस का बैलेंस होता है डेबिट। और जब इंक्रीज होगा तो एक्सपेंस को डेबिट कर दिया फिर से हमने, तो परचेजेस अकाउंट डेबिट। दूसरी तरफ आपने पास जो कैश गया, जब कैश क्रेडिट किया जाएगा तो आपके लिए कैश क्रेडिट साइड में आने की वजह से एंट्री बन जाती है purchases account debit to cash account. एक एंट्री मैंने और डिस्कस की थी आपके साथ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस की, expenses due but not paid. Expense को डेबिट किया था और लायबिलिटी को क्रेडिट किया था। एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं इसलिए डेबिट, लायबिलिटी कम हो रही है, लायबिलिटी भी बढ़ रही है इसलिए वो भी क्रेडिट। तो एंट्री बनी थी expense account debit to outstanding expenses.
तो ये तीन पॉइंट मैंने आपके साथ डिस्कस किए थे। उसके बाद मैंने आपको पूरा का पूरा कोर्स कंटेंट दिखाया था, आईसीएआई कितना कोर्स कंटेंट कवर कर रहा है अपने एग्जाम के अंदर, 100 मार्क्स के पेपर के अंदर किस तरह से आता है। और आज मैं अब आगे आपके साथ चलना चाहूँगा और इस आगे चलते वक्त मैं आपके साथ फिर से कुछ बेसिक्स के रिगार्डिंग ही बातें करूँगा। मैंने आपसे कहा था कि अगर आपने एक बार बेसिक अच्छे से समझ लिया तो आपको आगे के लिए कोई दिक्कत नहीं आएगी। चैप्टर स्टार्ट करना कोई मुश्किल बात नहीं है, आप उस चीज़ को लेकर टेंशन छोड़ दीजिए कि आपका चैप्टर कब स्टार्ट होगा, कैसे चलेगा, लेकिन आपका बेसिक स्ट्रांग हो जाएगा तो फिर दिक्कत की बात ही नहीं है। मैं फिर से बोलता हूँ, अगर आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है तो पहले उसको ज़रूर देखिए और फिर इस वीडियो के आगे कंटिन्यू कीजिएगा। सो, मैं अपने पास एक बार थर्ड पॉइंट जो हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, उसी को दोबारा से एक बार आपके साथ लेना चाहूँगा एक एग्जाम्पल के साथ, और फिर अपने एग्जाम्पल्स को आगे जोड़ता जाऊँगा। या इवन मैं एक काम करता हूँ, आपके लिए ना और बेटर तरीके से लेके आता हूँ। मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से डिस्कस करता हूँ। बिल्कुल स्टार्टिंग से मतलब, बिल्कुल स्टार्टिंग का मतलब है कि हम अपने पास बेसिक जर्नल एंट्री से शुरू करेंगे। चैप्टर स्टार्ट करना मुश्किल बात नहीं है, लेकिन चैप्टर स्टार्ट करते वक्त अगर आपको कोई जर्नल एंट्री नहीं आई तो फिर मेरे चैप्टर स्टार्ट करने का फ़ायदा नहीं है। तो पहले क्यों ना मैं आपका बिल्कुल बेसिक बना दूं और तब आगे बात करूं। तो मैं स्टार्ट करता हूं उस एंट्री के साथ जो कभी आपने पहली बार पढ़ी थी। अगर आपको याद हो तो आपकी सबसे ज़िंदगी की सबसे पहली एंट्री, इलेवेंथ क्लास की पहली एंट्री थी बिजनेस स्टार्टेड विद कैश। याद है आप सबको? मैंने आपसे क्या बोला था, मैं बिल्कुल एक एक बेसिक पॉइंट लेके चलूंगा कि आपने चाहे कॉमर्स से किया, चाहे साइंस से किया, चाहे आर्ट्स से किया, आपको मेरी बातें समझ में आएंगी। और मैंने एक बात उस टाइम पे ये भी बोली थी कि अगर आपको ये भी नहीं पता कि एसेट लायबिलिटी एक्सपेंस क्या होते हैं तो उसके रिगार्डिंग भी मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर वो पांच वीडियोस हैं, आप उन पांचों वीडियोस को जरूर देखिए ताकि आपको वो भी समझ में आए। So business started with cash rupees one lakh rupees. अब आपको फिर से बताना है डुअल एस्पेक्ट। मैं एक बार आपके लिए ईजी करने के लिए आपको वो बैलेंस फिर से याद दिला दूं। पांच चीज़ें होती हैं, asset, expense, liability, income, capital. इनका जो बैलेंस है वो है debit, debit, credit, credit, credit. अगर इंक्रीज होगा तो debit, debit, credit, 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 और अगर डिक्रीज होगा तो credit, credit, debit, debit, debit. ये मैंने शॉर्ट में लिख दिए ताकि आपको आसानी से समझ में आए। अब बेटा बिजनेस स्टार्टेड विद कैश, मैं एक बहुत सिंपल बात बताऊं, हमें अपनी accounting एंट्री जो भी करनी है वो हमेशा बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से करनी है, और बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से जब जो भी accounting एंट्री करेंगे वो accounting एंट्री डुअल एस्पेक्ट के बेसिस पे चलनी चाहिए। Business started with cash, business के पॉइंट ऑफ व्यू से दो चीजें, बिजनेस में कैश आया और ऑनर का लगा हुआ पैसा बढ़ गया, कैपिटल बढ़ गया। तो जब कैश आया तो एसेट बढ़ा, एसेट बढ़ेगा तो क्या करेंगे, डेबिट, और जब कैपिटल बढ़ेगा तो उसको क्रेडिट करेंगे। तो एंट्री एक्चुअली में क्या बनती है, एंट्री बनती है cash account debit to capital account, cash account debit to capital account. तो एंट्री का बेसिक इस तरह से बनाया जाएगा। मैं इसी में दूसरा पॉइंट ऐड करता हूं, बेसिकली बी पॉइंट ऐड करता हूं। ये एक तरह से हमारा फर्स्ट का ए पॉइंट हो गया। बी पॉइंट क्या है, मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, कैश एक लाख रुपए, मशीनरी पचास हजार रुपए, स्टॉक चालीस हजार रुपए और बैंक में पैसा पड़ा है दस हजार रुपए। अब मैंने चार चीजों के साथ बिजनेस स्टार्ट किया है। जब मैंने चार चीजों के साथ बिजनेस स्टार्ट किया है तो मुझे इन चारों की रिकॉर्डिंग करनी होगी। और ध्यान रखना, cash, machinery, stock, bank, business start करते वक्त ये चारों के चारों एसेट हैं और एसेट बढ़ रहा है बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एंट्री अब क्या हो जाएगी, cash account debit, machinery account debit, stock account debit, bank account debit. ये कितना कितना, ये हो गया एक लाख रुपए, ये हो गया फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ये हो गया फोर्टी थाउजेंड रुपीज और ये हो गया आपका टेन थाउजेंड रुपीज और टू क्या लिखा जाएगा, टू कैपिटल अकाउंट। ये कितने से, दो लाख रुपए से। तो अल्टीमेटली एंट्री में आना कैपिटल ही है, लेकिन कैपिटल किस किस चीजों की वजह से बना हुआ है वो भी आपको पता होना चाहिए। अच्छा, एक चीज और बहुत अच्छी बोलना चाहूंगा, जब सिर्फ एक डेबिट और एक क्रेडिट होता है तो उसको हम बोलते हैं सिंपल एंट्री। सिंपल एंट्री का मतलब सिर्फ एक डेबिट एक क्रेडिट। लेकिन जब एक एंट्री के अंदर एक से ज्यादा डेबिट क्रेडिट आ जाएं तो उन एंट्री को बोल देते हैं कंपाउंड एंट्री। कंपाउंड का मतलब कुछ चीजों को मिलाकर बनाना, कंबाइंड करना, कंपाउंड करना। तो यहां पर सिंपल एंट्री या फिर कंपाउंड एंट्री, इस तरह से इन एंट्रीज की डेरिवेशन या बनाई जा रही है। तो मैं अब, मैंने क्या बोला, मैं अब आपके साथ पूरा पॉइंट टू पॉइंट लेके चलूंगा। आपने पहले क्या पढ़ रखा था वो सब भूल जाइएगा, अब सिर्फ आपके साथ एक एक एंट्री का बेसिक स्ट्रांग बनता जाएगा। मैं यहां से, पता है आपको पता भी नहीं चल रहा है, लेकिन मैं अपना एक चैप्टर स्टार्ट कर चुका हूं।
मेरे चैप्टर का नाम है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। याद है आपको rectification of errors? Journal entries करते वक्त कोई गलतियां होती थी, तो जर्नल एंट्री करने से पहले जो गल, जो जर्नल एंट्री करते जो गलतियां होती थी, पहले जर्नल एंट्री तो सीख लें। अगर जर्नल एंट्री सीख जाओगे तो गलतियों को ठीक कर पाओगे बाद में। क्योंकि क्वेश्चन तो आपको गलतियां देगा, आपको ठीक करनी है, लेकिन आपको अगर जर्नल एंट्री नहीं आती होगी तो ठीक कैसे करोगे? तो जो आज की क्लास स्टार्ट हो रही है ना, उस क्लास के अंदर हम एक्चुअली में एक चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं, जो कि आपके लिए मैंने नाम नहीं लिखा है, मैं तो आपको बेसिक बोल के पढ़ा रहा हूं, लेकिन मैंने तो अपना काम शुरू कर दिया है। मैंने अपना काम लास्ट क्लास में शुरू कर दिया था। मैंने अपने बेसिकली आपको बेसिक देने के बहाने आपने अपना पूरा चैप्टर करा लेना है, क्योंकि रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स सिर्फ जर्नल एंट्रीज बेस्ड चैप्टर है। अगर वो आपको आता है तो उसके लिए आपको जर्नल का समझना बहुत ज़रूरी है। तो समझ गए बात को आप मेरा? तो मेरा चैप्टर मेरा स्टार्ट हो चुका है, तो बस अब आपको ये ध्यान देना होगा कि किस तरह से हम करने वाले हैं। मैं आपको उन्हीं बेसिक तरीके से काम कराऊंगा जिस तरह से हमारा एक बिल्डिंग स्ट्रांग बने। मैंने आपको लास्ट क्लास में एग्जाम्पल दिया था कि बिल्डिंग का बेस क्या है, जर्नल। उसके बाद आगे के फ्लोर बनाऊंगा ना, जब तक कि जर्नल स्ट्रांग नहीं है ना तब तक कुछ भी स्ट्रांग नहीं है। तो इसलिए पैटर्न, बेसिक पैटर्न इज कि आप बेसिक्स पे ध्यान दीजिए, बेसिक क्या है आपका। सो, ये मेरा फर्स्ट पॉइंट हो गया जो बिजनेस स्टार्टेड की बात करता है। मैं बात करता हूं अगले पॉइंट को लेकर, सेकंड पॉइंट। चलिए सेकंड पॉइंट की बात है। सेकंड पॉइंट में एक वर्ड लिखा है परचेजेस। अब परचेजेस वर्ड को ना मैं दो पार्ट में डिवाइड करूंगा। सर दो पार्ट में क्यों डिवाइड किया बेटा? मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया क्योंकि हम बात करेंगे गुड्स की और हम बात करेंगे एसेट्स की। यहां पर आएंगे इनके मोड्स। जब हम बात करते हैं परचेजेस, तो परचेजेस दो तरह से हो सकती हैं, कैश में और क्रेडिट में। इससे आपका बेसिक बनता जाएगा, ध्यान रखिएगा, इससे आपका बेसिक बनता जाएगा। बेसिक बनाओगे तो जर्नल एंट्री समझ में आएगी। So purchases word goods purchase in cash, अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर जो आने वाला है वो गुड्स परचेज इन कैश के बारे में आने वाला है। और गुड्स परचेज इन कैश को लेकर फिर से आपने बताना है मुझे डुअल एस्पेक्ट। मुझे आपसे जर्नल एंट्री जानने में कोई इंटरेस्ट नहीं है अब, मुझे आपका सिर्फ बेसिक का डुअल एस्पेक्ट जानने में इंटरेस्ट है। गुड्स परचेज इन कैश का मतलब क्या? जब आपने गुड्स खरीदे तो गुड्स आए और कैश गया। गुड्स खरीदना आपके लिए क्या, एक्सपेंस या एसेट? गुड्स खरीदना हमारे लिए एक्सपेंस है, और एक्सपेंस का बैलेंस क्या होता है? एक्सपेंस का बैलेंस होता है डेबिट। इंक्रीज पे करते हैं डेबिट, डिक्रीज पे करते हैं क्रेडिट। तो यहां पर मैंने डेबिट किया purchases account debit to cash गया। कैश क्या होता है? एसेट। एसेट का बैलेंस डेबिट, इंक्रीज पे डेबिट, डिक्रीज पे क्रेडिट।
to cash account. और यही, यही गुड्स अगर मैंने क्रेडिट पे खरीदे होते, यही गुड्स अगर मैंने क्रेडिट पे खरीदे होते तो यहां पर क्या होता, purchases account debit. Purchases account debit मतलब आपने गुड्स खरीदे लेकिन आपने गुड्स कैश में नहीं क्रेडिट में खरीदे, तो डुअल एस्पेक्ट क्या, गुड्स को खरीदना एक्सपेंस बढ़ा, पेमेंट की या नहीं की, अगर पेमेंट कर दी तो कैश क्रेडिट, लेकिन अगर पेमेंट नहीं की तो आपके लिए बन जाएगी एक लायबिलिटी। और लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है, लायबिलिटी का बैलेंस होता है क्रेडिट, और लायबिलिटी का बैलेंस होता है क्रेडिट, तो इंक्रीज पर आ गया word creditors, purchase account debit to creditors. बात समझ पा रहे हैं आप? तो purchase account debit to creditor के बाद ये मेरा गुड्स वाला कॉलम कंप्लीट हो जाता है। लेकिन जब हम एसेट पे पहुंचते हैं, और जब हम एसेट पे पहुंचते हैं तो एक चीज़ का आपको ध्यान देना होगा कि जब आप एसेट खरीदेंगे तो उससे खर्चा नहीं हुआ, उससे बेसिकली आपका एक एसेट क्रिएट हुआ। ऑल्दो एसेट खरीदना भी एक एक्सपेंडिचर है, लेकिन फ़र्क होता है। एक्सपेंडिचर हमारे तीन तरह के होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ऑल्दो मैं इसकी डिटेल में अभी नहीं जाऊंगा, जैसे जैसे हम चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे हम आगे जाके पहुंचेंगे इसके बारे में कि आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, वगैरह वगैरह। बट फिलहाल ये कि जब हम कोई एसेट खरीदते हैं तो उससे एसेट इंक्रीज होता है। कैश में खरीदेंगे तो कैश कम होगा, यानी कि एक एसेट डिक्रीज भी होगा। तो डुअल एस्पेक्ट में एक एसेट इंक्रीज, एक एसेट डिक्रीज। जो एसेट इंक्रीज हो रहा है उसे करेंगे डेबिट, जो एसेट डिक्रीज हो रहा है उसे करेंगे क्रेडिट। तो एंट्री बनेगी asset account debit to cash account. लेकिन अगर यही एसेट मैंने क्रेडिट पे खरीदा तो एसेट इंक्रीज तो हुआ, लेकिन पैसा गया क्या? नहीं, पैसा अभी नहीं गया। और अगर पैसा नहीं गया है तो इन that case आपको यहां पर लिखना होगा vendor, asset account debit to vendor. Vendor, vendor का मतलब क्या सर, क्रेडिटर क्यों नहीं लिखा? बेटा क्रेडिटर लिखते हैं जब आप गुड्स खरीदते हैं, और अगर आप कोई एसेट खरीद रहे हैं क्रेडिट पे तो अल्टीमेट जो हम accounting करते हैं वहां पे तो पर्सन का नाम आता है या ऑर्गेनाइजेशन का नाम आता है। फॉर एग्जाम्पल आप सैमसंग से खरीद रहे हो, सोनी से खरीद रहे हो, किसी और एक्स वाई जेड कंपनी से खरीद रहे हो तो उसका नाम लिखा जाएगा। लेकिन अगर नाम मेंशन नहीं है तो आप वेंडर वर्ड मेंशन कर सकते हो। वेंडर का मतलब और कुछ नहीं है, सेलर ही होता है। हाँ, आप एक वर्ड और यूज कर सकते हो, क्रेडिटर फॉर एसेट। आप ये भी लिखकर काम चला सकते हो, मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है। लोग ज़्यादातर हमेशा नाम लिख देते हैं जो नाम अवेलेबल होता है। बात समझ में आती है आपको? अच्छा, इस चीज़ को रिगार्डिंग लेकर ना मुझे एक पॉइंट बताना है। गुड्स के रिगार्डिंग तो पॉइंट एप्लीकेबल नहीं होता, लेकिन एसेट के रिगार्डिंग वो पॉइंट एप्लीकेबल होता है। आप जब भी कोई एसेट खरीदते हो तो उस एसेट को खरीदते वक्त या उस एसेट को खरीदने के बाद उसके इंस्टॉलेशन तक, बेसिकली जब तक एसेट अवेलेबल फॉर यूज ना हो जाए, हर खर्चा एसेट की cost का पार्ट बनता है। मतलब मैं फिर से बोलना चाहूंगा, हर वो खर्चा जो एसेट के खरीदते वक्त या एसेट को इंस्टॉल करने के लिए इनकर्ड किया जाएगा, मतलब एसेट के अवेलेबल फॉर यूज तक लाने के लिए खर्चा किया जाएगा, वो सारा का सारा एसेट की cost का पार्ट होगा। जैसे कि आप एसेट खरीदकर टेम्पो के बेसिस पर, टेम्पो की हेल्प से अपने ऑफिस तक लेकर आए, वो टेम्पो का किराया भी एसेट की cost का पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक एसी खरीदा, एसी खरीदने के बाद आपने उसे ऑफिस में लाकर इंस्टॉल कराया, उसके इंस्टॉलेशन पैसे अमाउंट पे किया, हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, एसेट की cost का पार्ट होगा। उसके जो वायरिंग वगैरह लगी वो एसेट की cost का पार्ट होगा। तो जो भी खर्चा एसेट खरीदते वक्त होना चाहिए या उसके इंस्टॉलेशन के वक्त होना चाहिए, खरीदने के बाद कोई रिपेयर करा रहे हो वो काम का नहीं है। हाँ, अगर वो रिपेयर मेजर रिपेयर है जिससे एसेट की अर्निंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी तो वो एसेट में ऐड हो जाएगा। लेकिन अभी मैं एसेट की बात की बात नहीं, मैं एसेट के टाइम की बात कर रहा हूँ जब खरीद रहे हो या इंस्टॉल करा रहे हो। तो कोई भी खर्चा एसेट की इंस्टॉलेशन या उसके परचेज के टाइम पे होगा तो it should be included in the cost of asset. मैं यहाँ पे एक नोट लिख देता हूँ इस चीज के regarding, any expenditure incurred at the time of purchase or installation of asset, then those expenses should be included in cost of asset. Those, as, those expenses should be included in cost of asset. कोई भी खर्चा एसेट के खरीदने वक्त या उसके इंस्टॉलेशन पे इनकर्ड होगा तो वो आपको एसेट की cost में ऐड करना होगा। एक बड़ी सिंपल सी बात ध्यान रखना, मैं नई एसेट खरीद कर उसे रिपेयर नहीं कराता, लेकिन अगर मैं ओल्ड एसेट खरीद रहा हूं और उसको उसी वक्त पे रिपेयर करा रहा हूं तो वो रिपेयर का खर्चा भी एसेट की cost में ऐड होगा। मतलब मेरा सिंपल सा मतलब है कहने का, आपने कोई पुरानी कार खरीदी और उस कार का डेंटिंग पेंटिंग उसको बिल्कुल नया बनाने की कोशिश की, खर्चा किया, उसे पैसे लगाए, एक्सेसरीज लगाए, जो भी किया, वो सारा का सारा उस कार की cost में ऐड हो जाएगा। बट पॉइंट क्या है कि खरीदते वक्त खर्चा हो रहा है, जो खरीदते वक्त खर्चा होगा वो उसी एसेट की cost में ऐड किया जाएगा। I guess आपको मेरा पॉइंट समझ में आ गया होगा। तो इस पॉइंट के रिगार्डिंग ही हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपसे आगे डिस्कस करता हूँ थर्ड पॉइंट के रिगार्डिंग। हमने बात कर ली अब तक परचेज, थर्ड टॉपिक मेरा आता है सेल का, और यहाँ पर भी मैं सेल को दो पार्ट में डिवाइड करना चाहूँगा, जैसे मैंने परचेज को किया। इसमें भी क्या आएंगे बेटा, मोड्स आएंगे। यहाँ पर फिर से हम बात करेंगे गुड्स के बारे में और यहाँ पर हम बात करेंगे एसेट्स के बारे में। मोड्स के अंदर फिर से बेटा आपके फिर से वही दो मोड रहने वाले हैं, कैश के या फिर क्रेडिट का। अब बेटा सिंपल सा पॉइंट है, ध्यान से आप मेरा तरीका समझ चुके होंगे अब तक मैं बेसिक पे कितना ध्यान दे रहा हूँ आपके लिए, और वो ही मैं चाहता हूँ कि आप भी उतना ही ध्यान दें ताकि आपका और मेरा बेसिक मैच करे। जब मैं आपको कल को कुछ भी पढ़ाऊँ, फाउंडेशन में पढ़ाऊँ, इंटर में पढ़ाऊँ, तो वो हर एक चीज़ आप तक इतनी क्लैरिटी के साथ पहुँचे कि सर हमें तो ये पहले से बात पता थी। क्योंकि अगर मैं कोई एंट्री समझाऊंगा तो वो आपको समझ में तभी आएगी जब हम दोनों के लेवल मैच करते होंगे। और ये लेवल मुश्किल नहीं है, सिर्फ पांच बैलेंस सीखने बेटा, सिर्फ पांच। अगर ये पांच सीख गए तो फिर तो टेंशन ही नहीं है ना। सो, अगर हम बात कर रहे हैं गुड्स की, तो goods sold in cash, dual aspect, क्या आया क्या गया। जब गुड्स बेचे आपने कैश में तो क्या आया बेटा, कैश आएगा, यस। गुड्स जाएंगे, यस। तो गुड्स जाना क्या आपके लिए एसेट है? नहीं, गुड्स का जाना आपके लिए एक इनकम की तरह है। और इनकम का बैलेंस क्या होता है? इनकम का बैलेंस होता है क्रेडिट। तो इसका मतलब पैसे के आने की वजह से एसेट बढ़ेगा और गुड्स बेचने की वजह से आपकी इनकम बढ़ेगी। एसेट बढ़ेगा तो डेबिट करेंगे, इनकम बढ़ेगी तो क्रेडिट करेंगे। तो एंट्री क्या बनेगी? बोलो बोलो, एंट्री क्या बनेगी? एंट्री बनेगी cash account debit to sales account. Cash account debit to sales account. Sales हमारे लिए इनकम है, जैसे हम खर्चे के लिए गुड्स परचेज के लिए परचेज वर्ड यूज करते हैं, ऐसे हम गुड्स सोल्ड के लिए सेल्स वर्ड यूज करते हैं। अच्छा, अगर सर यही गुड्स हमने क्रेडिट में बेचे होते तो, तो बेटा आप खुद बताओ पैसा मिल गया होगा? नहीं, पैसा फ्यूचर में आएगा। और अगर पैसा फ्यूचर में आएगा तो इसका मतलब आपके लिए क्या क्रिएट करेगा? आपके लिए डेटर क्रिएट करेगा। सर डेटर कौन होते हैं? डेटर बेटा वो पर्सन होता है जिसने आपके पैसे देने हैं। क्यों? क्योंकि उसने आपसे क्रेडिट में सामान खरीदा है, आपने उसे क्रेडिट में सामान बेचा है। मैं ऐसे भी बोल सकता हूं, अगर आप किसी पर्सन को गुड्स क्रेडिट में सोल्ड कर रहे हो तो और आपको उस पर्सन से पैसा लेना है तो वो पर्सन आपके लिए बन जाता है डेटर। और डेटर भी क्या होते हैं? एसेट होते हैं। और एसेट बढ़ रहे हैं तो क्या करेंगे फिर से? डेबिट।
तो एंट्री क्या बनी? Debtors debit to sales, cash to sales, debtors to sales. तो बिल्कुल सिंपल है, एंट्री बिल्कुल रिवर्स हो जाती है। वहां था परचेज टू क्रेडिटर, यहां आगे डेटर टू सेल्स, यानी कि बिल्कुल रिवर्स इंपैक्ट पे चल रहे हैं। आपको सिर्फ डेबिट क्रेडिट तो समझना है, डेबिट क्रेडिट समझ आ गया तो कोई टेंशन ही नहीं है। अच्छा, अगर आपने एसेट बेचा इन कैश तो क्या एंट्री होगी? एसेट बेचा इन कैश, पैसा आएगा जाएगा, पैसा आएगा और एसेट जाएगा आएगा, एसेट जाएगा, तो इसका मतलब एक एसेट बढ़ रहा है, एक एसेट कम हो रहा है। जो बढ़ रहा है उसे क्या करेंगे? Debit, cash account debit to, और अगर बेचा तो एसेट जाएगा तो क्रेडिट करेंगे, cash account debit to asset account. लेकिन अगर यही एसेट आपने क्रेडिट पे बेचा तो पैसा आया नहीं होगा, पैसा आएगा, और जब पैसा आएगा तो आप वेंडी वर्ड यूज करेंगे, डेटर वर्ड यूज नहीं कर सकते। फिर से डेटर क्या होता है? गुड्स और सर्विसेज के लिए होता है। जैसे क्रेडिटर गुड्स और सर्विसेज के लिए था, इस तरह से यहां पर डेटर भी गुड्स और सर्विसेज के लिए है। यहां वेंडर का उल्टा क्या है? Vendee, buyer, vendee to asset account. Simple सा पॉइंट है। हाँ, अब इस पॉइंट को लेकर ना एक बहुत ही लॉजिकल और बेसिक पॉइंट है। जनरली हम इस पॉइंट को इतना ध्यान नहीं देते उस पॉइंट के ऊपर, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा। जब आप एसेट को बेचते हो तो आपको एसेट को बेचने में प्रॉफिट भी हो सकता है। अब एसेट कोई हमारे लिए गुड्स थोड़ी है जो ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस में जाएगा, वहां से जीपी और एनपी निकालने में हेल्प करेगा, नहीं। ये एसेट तो वो है जो हम यूज करते थे लेकिन किसी वजह से हम इसको बेच रहे हैं। अब एसेट को बेचने में होने वाला प्रॉफिट और लॉस रेकरिंग नेचर का हुआ या नॉन रेकरिंग नेचर का? क्योंकि अगर वो रेकरिंग नेचर का हुआ फिर तो वो आपका रेगुलर काम होता है और रेगुलर काम आपके लिए बनता है रेवेन्यू प्रॉफिट। लेकिन अगर वो नॉन रेकरिंग नेचर का है तो फिर वो बन गया आपके लिए क्या? कैपिटल नेचर। और कैपिटल नेचर के profit and loss profit and loss account में शो नहीं होते, वो कैपिटल रिजर्व में जाते हैं। तो इसका मतलब मुझे आपको एक चीज़ और सिखानी है कि एसेट को बेचने में होने वाला प्रॉफिट और लॉस आपके लिए किस नेचर का है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देके समझाऊंगा इस चीज़ के लिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए आपके पास एक एसेट है जिसकी cost है सौ रुपये। सौ रुपये जो आपने खर्च किया तो इसको बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। एसेट खरीदना आपके लिए एक नॉन रेकरिंग नेचर का एक्सपेंस होता है, कैपिटल नेचर का एक्सपेंस होता है, कैपिटल एक्सपेंस बोलते हैं। इसके ऊपर आप लगाते हैं depreciation, for example ten rupees लगा, बचा कितना नाइन्टी। ये टेन जो लगा ये आपका होता है रेवेन्यू एक्सपेंस, क्योंकि हर साल लगेगा तो रेवेन्यू नेचर है, रेवेन्यू एक्सपेंस। फिर आपने डेप्रिसिएशन फिर से लगाया टेन, वैल्यू बची एट्टी। फिर आपने डेप्रिसिएशन फिर से लगाया, वैल्यू बची टेन लगाने के बाद सेवेंटी। ये आपकी डब्ल्यू डी वी है, रिटर्न डाउन वैल्यू, बची हुई वैल्यू। अच्छा, अब अगर इसे आप बेचने निकलेंगे तो क्या लगता है सौ रुपये की चीज़ जो कि आप लेकर आए थे आज वो सत्तर रुपये की है, वो कितने की बिक जाएगी? सत्तर की चीज़ सर अगर बिक रही है एट्टी फाइव में, सर इसमें मुझे कितने का प्रॉफिट हो रहा है? पंद्रह रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। तो ये प्रॉफिट पंद्रह रुपए रेवेन्यू नेचर है कैपिटल नेचर? अगर मैं बोलूं कि मेरे गुड्स होते हैं फिर मैं बेच रहा हूं, फिर तो सर रेवेन्यू प्रॉफिट है, बार बार बेचते हैं। लेकिन अगर मैं एसेट बेच रहा हूं तो एसेट तो मैं बार बार नहीं बेचता, तो सर एसेट के ऊपर बेचने वाला प्रॉफिट भी क्या कैपिटल प्रॉफिट होगा। ये चीज आपको डिसाइड करनी पड़ेगी। अब मैं आपको बड़ा सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, मुझे बताना, बहुत ध्यान से बताना कि ये दस, ये दस और ये दस, ये तीस रुपए आपका रेवेन्यू एक्सपेंस है जिसकी वजह से एसेट की वैल्यू कम हुई है। तो जब आप एसेट को बेचते हो ना, तो अप टू थर्टी जो डेप्रिसिएशन आपने लगा रखा है वो पंद्रह रुपए आपके लिए हमेशा रेवेन्यू प्रॉफिट है। क्या है वो आपके लिए? वो आपके लिए रेवेन्यू प्रॉफिट है। सर समझ नहीं आया बेटा, अब ध्यान से देखना, अगर सत्तर की चीज आप एक सौ दस में बेचो तो कितने का प्रॉफिट हुआ? सर चालीस का। बेटा इस चालीस में तीस रुपए कैसा होगा? तीस रुपए होगा सर रेवेन्यू प्रॉफिट। यस, अब आप समझ गए। और दस रुपए कैसा होगा? Capital profit. इसका मतलब जब आप एसेट को बेचते हो तो उसमें जो डेप्रिसिएशन लगा है उस वैल्यू तक का जो भी आप कमाएंगे वो सब रेवेन्यू प्रॉफिट होगा, और उसके ऊपर अगर आप कुछ कमा जाएंगे तो वो कैपिटल प्रॉफिट होगा। मैं ऐसा कह सकता हूं कि जो ये कैपिटल प्रॉफिट है ये ऐसे भी निकल सकता है। कैसे निकल सकता है? अगर आप सेल प्राइस में से cost माइनस करते हैं। सेल प्राइस कितना था? एक सौ दस, cost क्या थी? सौ, तो दस रुपये का कैपिटल प्रॉफिट है। आई बात समझ में आपको? तो कैपिटल प्रॉफिट दस रुपए आपका निकल सकता है अगर आपका सेल प्राइस आपकी cost से भी ज्यादा है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि रेवेन्यू प्रॉफिट और कैपिटल प्रॉफिट निकालने के लिए आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है। अगर आप अपना रेवेन्यू प्रॉफिट निकाल रहे हैं तो सेल प्राइस माइनस करेंगे डब्ल्यू डी वी से, ये आपका रेवेन्यू प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर वो सेल प्राइस cost प्राइस से भी ऊपर निकल रहा है तो जो एक्सेस है वो आपका कैपिटल प्रॉफिट बन सकता है। तो आपको कंपैरिजन करना पड़ेगा। ये एक छोटा सा बेसिक पॉइंट है, आगे जाकर बहुत काम आएगा जब आप इंटर में पहुंचेंगे। लेकिन मैंने आपको एक बेसिक देने की कोशिश की है कि कैपिटल प्रॉफिट और रेवेन्यू प्रॉफिट में किस तरह से कैलकुलेशन होती है। ये सब बेसिक बातें हैं, जानना ज़रूरी है क्योंकि आप चार्टेड अकाउंटेंट बनने जा रहे हैं तो आपका हर एक एक पॉइंट स्ट्रांग होना चाहिए ना। अब हम आगे बढ़ते हैं। अपने पास हमने थर्ड पॉइंट तक कंप्लीट कर लिया है। मैं आपके पास फोर्थ पॉइंट पे लेके जा रहा हूं आपको। फोर्थ पॉइंट है मेरा एक्सपेंसेस का। मैं आपके साथ बिल्कुल बेसिक लेके चल रहा हूं, प्लीज फोकस रखिएगा इन चीजों को लेकर। एक्सपेंसेस में अब मैं तीन पार्ट में लेके जाऊंगा।
Expense due and paid, expense due but not paid, expenses paid in advance. और जो ड्यू बट नॉट पेड है ना, उसी को एक और नाम भी देते हैं। क्या नाम देते हैं बेटा? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। और जो पेड इन एडवांस है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस। सारे वर्ड्स आपने पढ़ रखे हैं, सुन रखे हैं, बस मुझे जनरल एंट्री सिखानी है और बेटर तरीके से बतानी है। बेटा जब एक्सपेंसेस ड्यू एंड पेड होता है, यानी कि खर्चा हुआ और आपने पे कर दिया, तो इसके डुअल एस्पेक्ट क्या है? आपका एक्सपेंस क्या कर रहा है? इंक्रीज, और इंक्रीज करेगा तो क्या करेंगे? डेबिट। आपने पे कर दिया तो कैश एसेट है, और एसेट क्या हो रहा है? डिक्रीज, तो क्या करेंगे? क्रेडिट। तो एंट्री बन जाती है expense account debit to cash account, expense account debit to cash account. Simple C entry है। लेकिन जब यही entry due but not paid में जाती है तो थोड़ी सी दिक्कतें आनी शुरू होती हैं। ऑल्दो एंट्री मैं आपको लास्ट क्लास में सिखा चुका था, मैं अभी भी लिखूंगा, आपको अभी समझ आ जाएगी, लेकिन मेरा थोड़ा तरीका अलग है। मैं चाहूंगा कि मैं आपको इसको और बेटर तरीके से बताऊं। मैं आपको इसके लिए ना एक एग्जाम्पल दिखाऊंगा, उस एग्जाम्पल को आप समझेंगे तो और बेटर तरीके से समझ पाएंगे। देखिएगा ध्यान से बेटा, ये है फर्स्ट अप्रैल 2019 और ये है थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, और मैंने फर्स्ट अप्रैल के दिन अपने पास एक छोटू को काम पे रखा जिसकी सैलरी टेन थाउजेंड पर मंथ है, और मैंने इसको बोला बेटा आप अपनी सैलरी ना हमेशा मुझसे अप्रैल महीने काम करने के बाद अगली सात तारीख को आप मुझसे आके लेंगे। यानी कि अगर ये मुझसे अप्रैल में काम करेगा तो ये अप्रैल की सैलरी मुझसे कब ले सकता है? ये मुझसे ले सकता है सात मई को, यानी कि मई मंथ में। तो मई मई मंथ के अंदर मैं इसको दस हज़ार रुपये पे कर दूंगा। ऐसे करके मैंने उसे हर महीने की सैलरी पे करनी शुरू कर दी। पहले मई में पे किया, फिर कब पे किया? जून में, फिर जुलाई में, फिर अगस्त में, सितंबर में, अक्टूबर में, नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में, फरवरी में, मार्च। मैंने सात मार्च को भी पेमेंट की है उसे। बताइए अब तक मैं उसे कितनी बार पे कर चुका हूँ? अब तक मैं उसे पे कर चुका हूँ एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, आठ बार, नौ बार, दस बार, ग्यारह बार। यानी कि मैं टेन थाउजेंड इंटू इलेवन टाइम्स उसको पेमेंट कर चुका हूँ ग्यारह महीने। तो अब तक मैं उसे दे चुका हूँ कितना? एक लाख दस हज़ार।
लेकिन क्या उसने काम पूरे ग्यारह महीने किया या बारह महीने किया? सर पूरे बारह महीने किया। तो बेटा उसकी सैलरी तो कितनी बनती थी? टेन थाउजेंड टू ट्वेल्व कितने बनती थी? एक लाख बीस हजार रुपए। बट मैंने दिया कितना उसे? एक लाख दस हजार रुपए। अच्छा बाकी अमाउंट में उसे कब दूंगा? सर आपसे पेमेंट करोगे सात अप्रैल को। बिल्कुल ठीक। तो इसका मतलब जो आखिरी का दस हजार रुपये है एक्चुअली में बनना कितना चाहिए था? एक लाख बीस हजार। एक्सपेंस ड्यू कितना हुआ? एक बीस। एक्सपेंस ड्यू के बाद एक्सपेंस पे कितना हुआ? एक लाख दस। इस एक लाख दस की एंट्री क्या हो गई? Expense account debit to cash एक लाख दस हजार। ये एंट्री ग्यारह बार की गई होगी, दस दस हजार करके, मैंने एक साथ लिख दिया आपके सामने। और जो एक्सपेंस ड्यू हुआ बट नॉट पेड रह गया, एक्सपेंस ड्यू हुआ बट नॉट पेड रह गया, कितना नॉट पेड रह गया? दस हजार रुपए। खर्चा तो हुआ था तो एक्सपेंस अकाउंट डेबिट तो होगा, कितने से? दस हजार से। लेकिन अब एक वर्ड जुड़ जाएगा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। देख लीजिए, कैश क्यों नहीं आया? क्योंकि मैंने पे नहीं किया। और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस क्यों आया? क्योंकि मेरी लायबिलिटी बढ़ गई। और लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है? लायबिलिटी का बैलेंस होता है क्रेडिट, और लायबिलिटी बढ़ गई है तो वो क्रेडिट बैलेंस आ गया। Expense account debit to outstanding expense. I guess आपको मेरा पॉइंट समझ आया होगा। मैंने बिल्कुल बेसिक से इतना डिटेल में आपके सामने लिख दिया है कि आपको कोई दिक्कत ही ना आए। तो जब भी कोई खर्चा होगा तो आपके माइंड में क्या चीज आनी चाहिए कि भाई एक्सपेंस तो इंक्रीज हो रहा है और उसकी वजह से वो डेबिट होगा। दूसरी तरफ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बन रहा है जो कि लायबिलिटी है, जो कि इंक्रीज होगी और इंक्रीज की वजह से वो क्या होगी? क्रेडिट। तो अल्टीमेट एंट्री क्या बनी? Expense account debit to outstanding expense. Expense account debit to outstanding expense. हर एक पॉइंट को लेकर मैंने एंट्री को डिस्कस किया हुआ है। सो पॉइंट इज कि expense account debit to outstanding expenses का पॉइंट निकल के आया। अब एक थर्ड आपके सामने आ रहा है, क्या है? Prepaid expense. अब प्रीपेड एक्सपेंस पे जाने से पहले मैं आपके इसी एग्जाम्पल को फिर से आपके सामने लेके आऊंगा। नोटिंग तो बेटा आप कभी भी वीडियो क्लोज करके या स्टॉप करके नोट कर सकते हो, पोज करके नोट, नोटिंग कर सकते हो, लेकिन मेन कंसर्न ये समझिए कि आपका क्वेश्चन किस तरह चल रहा है। अच्छा, अब मैं आपके सामने एक पॉइंट लेके आता हूँ। अच्छा, एक और चीज़ मैं पहले पूछूं, सात अप्रैल के दिन क्या एंट्री होगी? अगर मैं सात अप्रैल के दिन इसकी एंट्री करना चाहूँ, क्योंकि देखो इकतीस मार्च को मैंने एंट्री कर दी होगी, ये इकतीस मार्च के दिन हुई है, ये एंट्री हुई है 31 मार्च के दिन और ये एंट्री हुई है एवरी मंथ सेवेंथ डेट पे, और ये थर्टी फर्स्ट मार्च को हुई है। तो सात अप्रैल को जो अगली बार सात अप्रैल आएगी उस दिन क्या होगा? इस दिन क्या हो रहा है? इस दिन हो रहा है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस पे हो रहे हैं। ऑल्दो ये मेरे कोर्स का या मेरे इसका पॉइंट पार्ट नहीं है जो मैं कॉन्सेप्ट आपको करा रहा हूँ, बट मैं आपसे आपसे पूछ रहा हूँ क्योंकि अब हर एंट्री आपका काम है करना। तो जब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस पे होंगे तो सोचो डुअल एस्पेक्ट क्या होगा, आपकी लायबिलिटी कम होगी या बढ़ जाएगी? लायबिलिटी कम होगी। लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है? लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है? लायबिलिटी का बैलेंस होता है क्रेडिट। इंक्रीज करते हैं तो क्रेडिट करते हैं और डिक्रीज करते हैं तो डेबिट करते हैं। तो एंट्री क्या होगी? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस डेबिट। अच्छा, पैसा गया या आया? पैसा गया, कैश डिक्रीज, तो कैश क्रेडिट हो जाएगा, तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस टू कैश। तो ये एक्चुअल इंपैक्ट आएगा उस चीज का। अब मैं लेकर आता हूं आपको प्रीपेड के ऊपर। अब प्रीपेड एक्सपेंसेस की जब हम बात करते हैं ना, तो काफी बच्चे मुझे बोलते हैं सर एंट्री होती है प्रीपेड एक्सपेंसेस टू एक्सपेंसेस। कुछ बच्चे मुझे बोलते हैं sir prepaid expenses to cash करेंगे। तो इसका मतलब एंट्री दो तरह की हमने सुनी है, करी है, पढ़ी है, लेकिन वो दोनों में से कौन सी एंट्री कब होनी है वो सीखना है। एंट्री आपको आती है, मैं नो डाउट, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन कब करनी है, कैसे करनी है वो नहीं आता आपको सही से। मुझे वही सिखाना है। अगर वो आप सीख गए तो आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि एंट्रीज का इंपैक्ट किस तरह से शो होगा। इसी के लिए मैं आपको इसी एग्जाम्पल के अंदर कुछ बातें बताऊंगा, ध्यान से बहुत सुनिएगा। इसमें ना आपकी पता है क्या है, अगर मैं आपसे एक सिंपल सी बात बोलता हूं, आप जो कोर्स कर रहे हैं वो है चार्टर्ड अकाउंटेंसी का, आप बनेंगे CA, चार्टर्ड अकाउंटेंट। लेकिन आपके कुछ दोस्त जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कोई accounting का कोर्स कर रहे हैं, जो अकाउंटेंट लग जाते हैं, शायद उनको वो नॉलेज नहीं मिल पाती जो आपको आपके पास होती है, और उस नॉलेज की कमी की वजह से कई बार वो अपनी accounting करते हैं कुछ गलतियां कर देते हैं, या कई बार ये गलतियां किसी से भी जनरली हो सकती हैं। मैं उसी गलती का इम्पैक्ट आपको दिखाना चाह रहा हूं कि उस गलती से क्या फ़र्क पड़ेगा। मुझे एक बात बताइएगा, क्या मैं अपने इस छोटू को ग्यारह महीने की पेमेंट दे चुका था, यानी कि एक लाख दस हज़ार रुपये दे चुका था? इकतीस मार्च के दिन छोटू मेरे पास आता है, कहता है सर मुझे ना गांव जाना है, आज इकतीस तारीख है, मैंने इस महीने का काम अपना पूरा कर दिया है, आप मुझे पेमेंट कब दोगे? मैंने कहा सात अप्रैल को। कहता सर गांव जाना है, अर्जेंट है, आप मुझे दस हज़ार रुपये आज ही दे दीजिए। मुझे लगा ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा आप बताओ, क्या वो मुझसे एडवांस मांग रहा है? नहीं, वो मुझसे एडवांस नहीं मांग रहा। एडवांस तो वो होता जो मुझसे अप्रैल की सैलरी मांग लेता, वो तो मुझसे मार्च तक काम करने के ही पैसे मांग रहा है, जो कि एडवांस नहीं है। तो मैंने क्या कहा, ठीक है भाई ये लो दस हज़ार रुपये। और उसी वक्त अकाउंटेंट ने एक एंट्री की, एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट या salary account debit to cash, दस हज़ार रुपये।
दस हजार रुपये अपनी जेब में रखने के बाद छोटू बोलता है सर दो हजार रुपये और मिलेंगे, मैं आकर क्या लगता है वापस करेगा या काम करेगा? काम करेगा, वापस नहीं करेगा। कि सर मैं आके काम कर दूंगा, अगली बार सैलरी कम दे देना मुझे। अब मैं जानता था छोटू को काफी टाइम से, तो मैंने ठीक है छोटू ये ले दो हजार रुपये और रख ले। मैंने दो हजार रुपये से दिए, अकाउंटेंट ने फिर देखा और अकाउंटेंट ने इस बार क्या किया, उसने कहा अमाउंट चेंज कर देता हूँ, एंट्री ये कर देता हूँ। क्या एंट्री की? Expenses account debit to cash दो हजार से और कर दी, यानी कि टोटल एंट्री कर दी expenses account debit to cash बारह हजार रुपए से। और आप समझ रहे हो कि मेरा पॉइंट क्या है? मेरा पॉइंट यही है, क्या ये एंट्री बारह हजार से होनी भी चाहिए थी? ये एंट्री बारह से नहीं होनी चाहिए थी, एक्सपेंस की एंट्री दस से बननी थी। तो दो हजार की एंट्री किस चीज से होनी चाहिए थी? प्रीपेड एक्सपेंस से। एक्चुअली में एंट्री होनी चाहिए थी expense account debit to cash दस हजार, जो मार्च मंथ का जा रहा था, और जो उसने दो हजार एक्स्ट्रा एडवांस मांगा उसकी एंट्री होनी चाहिए थी prepaid expenses debit to cash कितने से? दो हजार से। बात समझ में आई आपको? तो ये प्रीपेड एक्सपेंसेस तो कैश होती दो हजार से, लेकिन ये तो किया नहीं अकाउंटेंट ने, ये थोड़ी किया, अकाउंटेंट ने तो ये कर दिया। और जब ये किया तो मुझे इसको बेसिकली गलत किया, इस गलती को ठीक करने के लिए। अब आप ध्यान सुनना, अभी तक अगर मैं आपके एग्जाम्पल की बात करूं तो आपने एक लाख दस हजार ये डेबिट कर दिया, बारह ये कर दिया, टोटल कितना डेबिट कर दिया? एक लाख बाईस हजार। डेबिट होना कितना चाहिए था? एक लाख बीस हजार। तो कितना ज्यादा डेबिट हुआ? दो हजार। तो उस दो हजार को मैं क्या करूंगा? रिवर्स टू एक्सपेंस। आपसे क्या बोला था? एक्सपेंस का बैलेंस क्या होता है? डेबिट, इंक्रीज पे डेबिट, डिक्रीज पे क्रेडिट। डिक्रीज कर क्यों रहा हूं? क्योंकि गलत कर दिया है। करना था एक लाख बीस से डेबिट, कर दिया एक लाख बाईस से डेबिट, तो दो हजार जो गलत डेबिट कर दिया है उस दो हजार को क्रेडिट करके रिवर्स कर रहा हूं। और जो क्रेडिट करके रिवर्स कर रहा हूं दो हजार से, उसके बाद ऊपर क्या लेकर आऊंगा? प्रीपेड एक्सपेंस दो हजार से। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो एंट्री दोनों ही सही है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, लेकिन जो ये वाली है ये एडजस्टमेंट एंट्री है। ये कौन सी एंट्री है? ये एडजस्टमेंट एंट्री है। और ये कौन सी एंट्री है? ये नॉर्मल एंट्री है जो सही तरह से होनी चाहिए थी। अगर अकाउंटेंट गलती करेगा तो एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, अगर अकाउंटेंट गलती करेगा ही नहीं तो वो नॉर्मल एंट्री से काम चलाएगा ना। तो इसका मतलब सर ऊपर अगर हम जाएं तो प्रीपेड एक्सपेंसेस को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें हम बोलेंगे एक तो क्या कि सर एक तो होती है नॉर्मल एंट्री और एक होती है कौन सी? एडजस्टमेंट एंट्री।
नॉर्मल एंट्री में क्या एंट्री करते हैं? नॉर्मल एंट्री करते हैं prepaid expenses debit to cash. और एडजस्टमेंट एंट्री में क्या एंट्री करते हैं? Prepaid expenses debit to expenses account. देखिए आपके सामने है और मैंने एग्जाम्पल के थ्रू कराया है ताकि ये बात आपके दिमाग में अच्छे से समझ में आ जाए आपको कि भाई एंट्री कब कौन सी कहाँ करनी है। ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं जाननी और समझनी कि भाई आपके पास इस एंट्री का बेसिक क्या है। चैप्टर मेरा स्टार्ट हो चुका है, ये सारी एंट्री हैं जो गलतियां हैं जो रेक्टिफिकेशन में आप सीखने वाले हो। तो हम तो चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर का चैप्टर चल रहा है और मैं आप तो आपको गलतियां करके भी दिखा रहा हूं और गलतियों को रेक्टिफाई करके भी दिखा रहा हूं कि किस किस तरह से कौन कौन सी एंट्री में इंपैक्ट आएगा। तो ये पूरा का पूरा का पूरा बेसिक इसी तरह से बनाया गया है। अब मैं आगे मूव करता हूं, मेरा अगला पॉइंट चलेगा। मैंने अब तक आपके साथ चार पॉइंट डिस्कस कर लिया, मेरा फिफ्थ पॉइंट आ रहा है आपके सामने, अब है इनकम का। नाउ इनकम की बात करेंगे। इनकम को लेकर बेटा फिर से तीन पॉइंट है, जिस तरह से एक्सपेंस को लेकर थे बिल्कुल वैसे ही तीन पॉइंट है। Income earned and received, income earned but not received, income received in advance. अब इनकम अर्न एंड रिसीव्ड, ध्यान सुनिएगा, मैं इनकम को लेकर बहुत डिटेल में कुछ बातें करने वाला हूं। अगले आने वाली 20-25 मिनट जो भी होंगे क्लास के बचे हुए, उसके अंदर आपको बहुत कुछ अच्छा सीखने के लिए मिलने वाला है, तो बहुत ध्यान दीजिएगा इस चीज़ों के ऊपर। बेटा income earn and received, income कमाई और पैसा मिल भी गया, पैसा मिल गया इसका मतलब आपके लिए कैश इंक्रीज होगा, इसको डेबिट करेंगे, और इनकम भी इंक्रीज हो रही है उसको क्रेडिट करेंगे। तो एक्चुअली में क्या एंट्री हुई, cash account debit to income. अब वो इनकम कोई रेंट रिसीव हो सकता है, कोई इंटरेस्ट रिसीव हो सकता है, तो आप cash account debit to normal income लिखेंगे। लेकिन income earn but not received, इसको एक्चुअली में कुछ लोग बोलते हैं अक्रूड इनकम, मैं बोलना चाहूंगा आउटस्टैंडिंग इनकम, और इसको हम बोलते हैं unearned income. Sir outstanding income का मतलब income earn but not received, जैसे एक्सपेंस था, expense due but not paid. So फिर अक्रूड इनकम क्या होता है? बेटा अक्रूड इनकम अलग होती है। सर हमें तो यही सिखाया गया अक्रूड इनकम और आउटस्टैंडिंग इनकम सेम होती है। नहीं, आपने मोस्टली इनकम को लेकर हमेशा अक्रूड इनकम वर्ड ही यूज किया है और वहां पे यही सीखा है income earn but not received. लेकिन इसके बीच में एक चीज और है जो है अक्रूवल। अक्रूड इनकम क्या है, कैसे है, एग्जाम्पल समझेंगे। एग्जाम्पल समझ में आएगा तो पूरा तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा। मैं आपको पहले एक रेंट का एग्जाम्पल दूंगा जिससे आपके बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको आउटस्टैंडिंग इनकम समझ में आएगी। ध्यान सुनना बेटा, फिर से आपके सामने वही है, 1 अप्रैल 2019, 31 मार्च 2020। आपने अपनी एक प्रॉपर्टी, बिजनेस प्रॉपर्टी रेंट पे दी 10,000 रुपए। ये रेंट आपको मंथ एंड पे मिल जाता है, यानी कि हर थर्टीएथ अप्रैल को मिल जाता है। तो थर्टीएथ अप्रैल को आप एंट्री करते हो cash account debit to rent received, 10,000 10,000। ऐसे करके आप एंट्री कब कर रहे हो? अप्रैल में कर रहे हो, मई में कर रहे हो, जून में कर रहे हो, जुलाई में कर रहे हो, अगस्त में कर रहे हो, सितंबर में कर रहे हो, अक्टूबर में कर रहे हो, नवंबर कर रहे हो, दिसंबर कर रहे हो, जनवरी कर रहे हो, फरवरी कर रहे हो। अब तक कितनी बार कर चुके हो? अब तक आप कर चुके हो 10,000 इंटू ग्यारह बार, 1,10,000। और एंट्री कितनी बार की एंट्री हो चुकी होगी? Cash account debit to rent 1,10,000 से। अच्छा, अब चल रहा महीना कौन सा? मार्च का। मार्च के 31 तारीख को भी एक एंट्री होनी थी, cash account debit to rent, लेकिन पैसा आया सात तारीख को। क्या आपसे एक सवाल है सिंपल सा, क्या आपका इस पीरियड में आपकी प्रॉपर्टी लेट आउट थी, आपने किराए पे दी हुई थी? यस। क्या इस पीरियड में आपने रेंट कमाया है? The answer is yes, rent earn. But क्या रिसीव हुआ? नहीं, रिसीव नहीं हुआ। तो आप क्या बोलेंगे? आप इकतीस मार्च को बोलेंगे कि भाई मैंने रेंट अर्न तो किया बट नॉट रिसीव्ड है। इसी चीज को मैं बोलता हूं आउटस्टैंडिंग इनकम। और ये पैसा मिलना है तो आपके लिए बन जाएगा एक एसेट, और एसेट का बैलेंस क्या होता है? डेबिट। तो आप बोलते हैं entry outstanding income debit to income. अब इनकम में रेंट लगाओ, इंटरेस्ट लगाओ, वो आपकी मर्जी है, जो भी क्वेश्चन एग्जाम्पल देगा उसके अकॉर्डिंग। तो आउटस्टैंडिंग इनकम का मतलब आपने कमाया बट आपको मिला नहीं, तो यहां पर एंट्री बनी outstanding income account debit to income account, outstanding income account debit to income account. तो सर फिर ये अक्रूड क्या होता है? एक और पॉइंट भी है, अक्रूड इनकम। ये कौन सा था आपका? आउटस्टैंडिंग इनकम। अब आ रहा है आपके पास अक्रूड इनकम। अब अक्रूड इनकम को समझेंगे ध्यान से बहुत, इसके लिए मुझे एक और एग्जाम्पल देना होगा आपको। अक्रूड इनकम का एग्जाम्पल कुछ इस तरह से, ध्यान सुनना। एक अप्रैल 2019 लोन गिवन, आपने किसी को लोन दिया एक लाख रुपए का, जिसके ऊपर ट्वेल्व परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट मिलेगा। अच्छा, इंटरेस्ट कैसे मिलेगा? पहले मिलेगा तीस जून के दिन, फिर मिलेगा इकतीस दिसंबर के दिन, फिर बीच में आएगी इकतीस मार्च और फिर मिलेगा तीस जून के दिन। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला इंटरेस्ट कब मिलेगा? यहां से यहां तक का। इस इंटरेस्ट के लिए वर्किंग करी जाएगी एक लाख के ऊपर बारह परसेंट थ्री मंथ्स के लिए। ये बना तीन हजार रुपये और पैसा आपको मिल भी गया। क्या एंट्री करी आपने? Cash debit to interest three thousand, three thousand. अगला इंटरेस्ट कब मिलेगा? अगला इंटरेस्ट मिलेगा इकतीस दिसंबर के दिन। इसके लिए क्या एंट्री हो जाएगी? एक लाख के ऊपर बारह परसेंट, पहले कैलकुलेशन कर लेते हैं। एक लाख के ऊपर बारह परसेंट छः महीने के लिए, ये बन गया आपका छः हजार रुपये।
और एंट्री बन गई cash debit to interest. Cash debit to interest कितने से? छह हजार रुपए से। तो ये कैश डेबिट टू इंटरेस्ट छह हजार करके अब तक आप नौ महीने की इनकम को बुक कर चुके हो। बट अब आपके लिए मेरा एक सवाल है कि अगला इंटरेस्ट आपको कब मिलेगा? क्या इकतीस मार्च को मिलेगा या तीस जून को मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा तीस जून को, क्योंकि इंटरेस्ट की ड्यू डेट जो है वो तीस जून है, यानी कि यहां से यहां। लेकिन दिक्कत यह है कि इस बीच में एक डेट आ रही है जो कि ईयर एंड है। अब आप मुझे बहुत ध्यान से बताएंगे, क्या इस पीरियड में आपने लोन दिया हुआ है? The answer is yes. क्या आपने इस पीरियड में इंटरेस्ट कमाना है, इंटरेस्ट अर्न करना है? यस। लेकिन क्या इस डेट पर आपको इंटरेस्ट मिल सकता है? The answer is no. तो इसका मतलब आप इस पीरियड में इंटरेस्ट क्या कर रहे हो? अर्न कर रहे हो, बट नॉट ड्यू है। कमाया तो है बट मिलेगा नहीं। क्यों? क्योंकि इसकी ड्यू डेट नहीं आई। इंटरेस्ट कब मिलने की बात आती है? जिस दिन वो ड्यू होता है। तो जब तक वो ड्यू नहीं होता वो इंटरेस्ट अर्न तो हो रहा है, आप कमा तो रहे हो, लेकिन मिलने का राइट नहीं है। और इसी चीज को बोलते हैं accrued interest. Interest earn but not due. अच्छा, अगर वो ड्यू हो जाए और उसके बाद ना मिले तो फिर वो आउटस्टैंडिंग बन जाता है। तो जो पिछला रेंट वाला एग्जाम्पल था उसमें आपका इकतीस मार्च के दिन रेंट ड्यू हो गया था मिलने के लिए। उससे पहले कोई भी दिन बोलोगे ना तो मैं ये बोलूंगा कि अक्रूड रेंट है, मिलना अर्न कर चुके हो, कमा चुके हो, लेकिन मिलेगा नहीं आपको। तो आपके लिए अक्रूड इंटरेस्ट, अब बहुत ध्यान से देखिएगा, अक्रूड इंटरेस्ट क्या बनेगा? Accrued interest account debit to income, accrued interest account debit to income या टू इंटरेस्ट, इस तरह से। तो समझना यह है कि आपके लिए वो इनकम जो आपने कमाई बट अभी मिल नहीं सकती वो अक्रूड इंटरेस्ट के नाम से या अक्रूड इनकम के नाम से आएगी। और जब एक्चुअली में, अब बहुत ध्यान सुनना, जब तीस जून के दिन एक्चुअली में आपको पैसा मिलेगा तो आप क्या करेंगे? आप लिखेंगे कैश अकाउंट डेबिट, फिर आप क्या लिखेंगे? टू इंटरेस्ट और टू अक्रूड इंटरेस्ट। ये है छह हजार, तीन हजार, बताओगे तीन हजार कौन से पीरियड का है? ये तीन हजार है इस पीरियड का। और यहां पर भी कितना आएगा? तीन हजार। ये तीन हजार कौन से वाला? ये तीन हजार है ये वाली एंट्री का, जो आपका एक लाख के ऊपर बारह परसेंट तीन महीने के लिए है, ये वाला है इस पीरियड का।
तो मिलेंगे तभी जब आपका एक्चुअली इंटरेस्ट डेट आएगी, उससे पहले सिर्फ आप अर्न कर रहे हो। अगर ड्यू हो गया है तो वो आउटस्टैंडिंग में कन्वर्ट हो जाएगा और अगर ड्यू नहीं हुआ है तो वो अक्रूवल के पार्ट में रहेगा। तो इस एंट्री के अंदर अब मैं क्या लिख सकता हूं जो आपके सामने मैं लेके चल रहा था कॉन्सेप्ट वाइज, अक्रूड इनकम का मतलब income earned but not due, जिसके लिए लिखा जाएगा accrued income debit to income. आई बात समझ? तो बेसिकली आउटस्टैंडिंग कब यूज करना है और अक्रूड कब यूज करना है, इसके लिए आपको एक मेन पॉइंट ध्यान रखना है कि जब भी आपकी ड्यू डेट 31 मार्च के अलावा कोई और है, यानी कि अगर ईयर एंड डेट और इंटरेस्ट डेट अलग-अलग हैं तो हमेशा अक्रूवल आएगा। इंटरेस्ट डेट और ईयर एंड डेट सेम है तो कभी भी अक्रूवल वाली बातें होंगी ही नहीं। लेकिन अगर ये दोनों अलग-अलग हैं, अलग-अलग हैं तो हमेशा इनकी बातें होंगी कि ये अक्रूवल का कॉन्सेप्ट बन जाएगा। मैं फिर से बोलता हूं, अक्रूवल का कॉन्सेप्ट कब बनता है? जब इंटरेस्ट डेट और ईयर एंड डेट अलग-अलग है। नाउ अब आगे बढ़ते हैं। हमारा income earn but not receive वाला पार्ट पूरा हो गया। अब इनकम रिसीव्ड इन एडवांस की बात करता हूं। इनकम रिसीव्ड एडवांस, जिस तरह से प्रीपेड एक्सपेंसेस की बात थी बिल्कुल से उसी की बात यहां पर भी है। इसमें भी दो तरह से एंट्री होती है, एक नॉर्मल एंट्री और एक आपकी एडजस्टमेंट एंट्री। अगर आपको कोई भी पैसा एडवांस मिलता है जो कि आपकी इनकम नहीं है, फ्यूचर में इनकम बनेगा, तो उसको भी आप, आप दो तरह से शो कर सकते हैं। एक तो नॉर्मल एंट्री के थ्रू। नॉर्मल एंट्री क्या बोलेगी कि आप कैश अकाउंट को डेबिट कीजिए to income received in advance, और दूसरा जो आप बात करेंगे वो क्या होगी, एडजस्टमेंट एंट्री। अगर आपने पहले इनकम रिसीव्ड एडवांस बुक ना करके इनकम बुक करी होगी, फिर से बोलता हूं, अगर आपने पहले income received in advance book ना करके गलती से इनकम बुक की होगी तो आज उस इनकम को रिवर्स करना होगा, और फिर ये एंट्री बन जाएगी income debit to income received in advance. देख लीजिए, समझ पा रहे हैं आप? तो आपके सामने एक्सपेंसेस में भी प्रीपेड में पॉइंट आया था और इनकम में भी अनअर्न इनकम में ये पॉइंट आया है। इसी के बेसिस पर आपके सामने मैंने लिखा हुआ है कि नॉर्मल एंट्री कैसे होती है और एडजस्टमेंट एंट्री कैसे होती है, और हमने उसी के अकॉर्डिंग एंट्रीज को ड्राफ्ट किया है। डेबिट क्रेडिट तो वही रहेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं है, उस पर कोई इम्पैक्ट नहीं है। अब बस आपको समझना क्या है कि रिकॉर्डिंग में डेबिट और क्रेडिट कैसे आ रहा है। ये कैश डेबिट हुआ क्योंकि सही तरह से रिकॉर्ड कर रहे हो, पैसा आ रहा है, लेकिन एडवांस है, और एडवांस इनकम हमारे लिए क्या होती है, एक लायबिलिटी होती है, और लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है, क्रेडिट, इसलिए हमने टू इनकम रिसीव्ड एडवांस लिखा हुआ है। और अगर मैं बात करूं एडजस्टमेंट एंट्री की, तो एडजस्टमेंट एंट्री इनकम को कम करेगी क्योंकि आपने पहले गलत इनकम को रिकॉर्ड किया हुआ है, तो इनकम को डेबिट कर दिया और to income received in advance कर दिया। I guess आपको मेरा पॉइंट क्लियर हो गया होगा। मैंने अपने पास इनकम वाले पॉइंट को भी कवर कर लिया है। मेरे पास पांच पॉइंट कवर हो गए हैं। मैं अब अपने पास सिक्स पॉइंट को लेकर आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसके अंदर अगर देखा जाए तो मैंने कम से कम ना ना करते हुए पंद्रह से बीस एंट्रीज को कवर कर लिया अब तक। कुछ पॉइंट, छोटे छोटे पॉइंट्स अब और डिस्कस करने हैं मुझे। सिक्स पॉइंट है आपके पास बैड डेट्स का। अब बैड डेट्स को लेकर हम बोलते हैं जो कि हमारा कौन सा अमाउंट है, इरिकवरेबल अमाउंट है, बेसिकली नॉन रिकवरेबल, जो पैसा हमें नहीं मिल पाएगा। मैंने अपने गुड्स या सर्विसेज किसी को दी, गुड्स बेचे या सर्विसेज किसी को दी, और वो पर्सन अगर मेरे पैसे ना दे तो वो अमाउंट मेरे लिए बन जाता है irrecoverable amount, that is bad debts. और इस केस में आकर, इस सिचुएशन में आकर मुझे उनके लिए कुछ जर्नल एंट्री पास करनी होती है। अगर मेरा सारा पैसा डूब जाए, फॉर एग्जाम्पल मुझे किसी से दस हज़ार रुपये लेने हैं और वो सारे डूब जाएं, तो मैं उसे बोलता हूँ कंप्लीट बैड डेट्स। और अगर कुछ पैसा मिल सकता है तो मैं बोलता हूँ उसे पार्शियल बैड डेट्स। तो complete bad debts, partial bad debts, इस तरह के कॉन्सेप्ट रहते हैं। कंप्लीट बैड डेट्स का मतलब आपको दस हज़ार रुपये लेने थे, दस के दस डूब गए। तो अब आप डुअल एस्पेक्ट सोचिए, अगर आपको किसी से दस हज़ार रुपये लेने हैं और दस के दस अगर डूब जाते हैं तो इसमें आपका फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ, इनकम हुई या एक्सपेंस हुआ। एक्सपेंस अगर हुआ तो एक्सपेंस का बैलेंस क्या होता है, डेबिट, और एक्सपेंस को डेबिट करेंगे तो क्या लिखेंगे, बैड डेट्स अकाउंट डेबिट। पैसा लेना किससे था, डेटर से। डेटर कम हो गए, डेटर होते क्या हैं, एसेट। एसेट का बैलेंस डेबिट, इंक्रीज पे डेबिट, डिक्रीज पे क्रेडिट। तो क्या लिखा जाएगा, टू डेटर्स अकाउंट। बात समझ में आ रही है? तो bad debts account debit to debtors. और यहां पर आपके पास है क्या, partial bad debts. Partial bad debts, partial bad debts का मतलब जहां पे कुछ पैसा मिल गया और कुछ पैसा नहीं मिला। फॉर एग्जाम्पल आपको दस हज़ार रुपये मिलने थे, दस हज़ार में से आपको छः हज़ार मिल गए। तो जब आपको छः हज़ार मिल गए तो उस छः हज़ार की एंट्री क्या होगी, कैश अकाउंट डेबिट, कैश आया तो छः हज़ार रुपये डेबिट, उसके बाद जो पैसा नहीं मिल पाया, जो कि आपका नुकसान बन गया, एक्सपेंस बन गया, तो वो डेबिट टू। अब आप लिखेंगे यहां पर डेटर्स दस हजार से। यहां का पूरा का पूरा दस हजार डूबा था और यहां पर जितना डूबा उतना ही लिखा जाएगा। अच्छा, इस चीज को लेकर ना कुछ क्वेश्चन कहता है कि आपको सिक्सटी पैसा इन अ रुपी रिकवर होगा, यानी कि एक रुपये में साठ पैसा, एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, आपको साठ पैसे मिलेंगे, यानी कि सिक्सटी परसेंट मिलेगा। तो जब कोई सिक्सटी पैसा बोल रहा है तो इसका मतलब वो सिक्सटी परसेंट बोलना चाह रहा है। इसका मतलब अगर आपको एक रुपया लेना है तो वो आपको साठ पैसा देगा, अगर आपको दस रुपये लेने हैं तो वो आपको छः रुपये देगा, अगर आपको सौ रुपये लेने हैं तो वो आपको साठ रुपये देगा, और अगर आपको हज़ार लेना है तो वो आपको छः सौ देगा, और अगर आपको दस हज़ार लेना है तो वो आपको छः हज़ार देगा। तो जितना पैसा वर्ड लिखा होगा उतना ही पैसे को पैसा ना पढ़कर आप परसेंट पढ़ सकते हैं, क्योंकि एक रुपये में सौ पैसे होते हैं और परसेंटेज भी हंड्रेड के अकॉर्डिंग होती है। तो वन का सिक्सटी, इसका मतलब सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी पैसा, उसके अकॉर्डिंग ही वर्किंग है। हाँ, इन दोनों चीज़ों को लेकर एक और अच्छा पॉइंट है कि जो भी आपने ये बैड डेट्स रिकॉर्ड किए हैं, ये बैड डेट्स रिकॉर्ड कब होते हैं? जनरली लोग अपनी बुक्स में बैड डेट्स ईजिली रिकॉर्ड नहीं करते क्योंकि उनको प्रूफ करना बड़ा मुश्किल होता है। जब तक आप उन्हें प्रूफ नहीं कर सकते तब तक आप उन्हें अपनी बुक्स में बैड डेट्स रिकॉर्ड नहीं कर सकते। और जब आप अपनी बुक्स में बैड डेट्स रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे हो तो आपको उसके लिए एक रीज़न देना पड़ेगा कि ये बैड डेट्स किस वजह से रिकॉर्ड नहीं हुए हैं। और अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपको उसके लिए प्रूफ देना पड़ेगा कि बैड डेट्स किस वजह से रिकॉर्ड हुए हैं। तो अब मैं आपके सामने एक सिंपल सा पॉइंट लेता हूं बैड डेट्स के रिगार्डिंग। अगर आपका बैड डेट्स का पैसा, ध्यान सुनिएगा, आपने एक पर्सन एक्स को दस हज़ार के गुड्स बेचे, तो आपने एक एंट्री की होगी X debit to sales. Cash में नहीं है, क्रेडिट की ट्रांजैक्शन है, तभी तो बैड डेट्स की बातें आएंगी। कैश ट्रांजैक्शन में बैड डेट्स की बातें ही क्यों आएंगी? तो एक्स टू सेल्स कितने से किया? दस हज़ार से। अगर एक्स आपके पैसे दे देता है तो एंट्री होगी cash account debit to X. लेकिन एक्स आपको एक प्रूफ दिखाए जी मैं हो गया हूं इंसॉल्वेंट और मैं आपके पैसे नहीं दे सकता, तो आप एक एंट्री करेंगे bad debts debit to X, कितने से? दस हजार से। अब दो चीजें हैं, ये थर्टी फर्स्ट मार्च, अगर एक्स थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले अर्लियर, मैं और बेटर तरीके से लिखूं, अगर X before thirty first March payment कर दे तो मैं एंट्री करूंगा cash account debit to bad debts. लेकिन अगर एक्स थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद पेमेंट करे तो फिर मैं लिखूंगा cash account debit to bad debts recover. ऐसा क्यों? क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च वो डेट है जिस दिन अकाउंट क्लोज होते हैं। अगर आपने थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले ही एक्स से पैसे ले लिए हैं तो इसका मतलब आपका बैड डेट्स का अकाउंट क्लोज नहीं हुआ होगा। तो आपको बैड डेट्स अकाउंट को खत्म करने के लिए दस हज़ार रुपये रिसीव करने होंगे और दस हज़ार रिसीव करते ही बैड डेट्स अकाउंट खत्म होगा। खत्म होने का मतलब अब बैड डेट्स नाम की कोई चीज़ ही नहीं रही। लेकिन अगर थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद पैसा मिला तो बैड डेट्स एक्सपेंस बुक हो गया और नेक्स्ट ईयर में, जब नेक्स्ट ईयर में पैसा आया तो नेक्स्ट ईयर में वो फिर आपके लिए बैड डेट्स का पैसा नहीं आया, वो बैड डेट्स रिकवर का पैसा आया। जनरली हमेशा हमारे कोर्स में या हमारे accounts के सब्जेक्ट में जब भी बैड डेट्स रिकवर की बात होती है तो हम यही मानते हैं कि पैसा नेक्स्ट ईयर में रिकवर हो रहा है। तो मेरे कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग अगर मैं एंट्री बनाऊं तो हमारे लिए एंट्री बनती है बैड डेट्स रिकवर्ड के लिए, हम पैसा आया है तो क्या करेंगे, cash account debit to bad debts recover दस हज़ार रुपये या जो भी अमाउंट आया चार हज़ार रुपये, जो भी एग्जाम्पल होगा उसके अकॉर्डिंग ये आपके पास दस हज़ार या चार हज़ार की एंट्री रिकॉर्ड की जाएगी। डिपेंड करेगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अगर मैंने आपको प्रैक्टिकल लाइफ का पॉइंट ऑफ व्यू बता दिया साथ साथ कि अगर इकतीस मार्च यानी कि अकाउंट क्लोज होने से पहले पैसा आ जाए तो आप normal cash to bad debts भी लिख सकते हैं। अच्छा, अगर आपने बैड डेट्स रिकॉर्ड ही नहीं किए उससे पहले पैसा आ जाए, मान लीजिए अगर यहां पैसा आ जाए तो फिर क्या एंट्री होगी? फिर तो एंट्री होगी cash account debit to X. तो यानी कि स्टेजेस बन गई, बैड डेट्स होने से पहले पैसा आया तो cash to X, account close होने से पहले पैसा आया और आप बैड डेट्स रिकॉर्ड कर चुके थे तो कैश टू बैड डेट्स, और अगर नेक्स्ट ईयर में पैसा आया जिसमें आप बैड डेट्स को क्लोज कर चुके थे तो फिर एंट्री होगी cash account debit to bad debts recover. हमारा जो accounts का लेवल कवर करता है वो हमेशा ये वाला पार्ट कवर करता है कि cash account debit to bad debts recover entry की जाए, क्योंकि इसके अंदर हम हमेशा मोस्टली ये करते हैं कि बैड डेट्स की एंट्री हम रिकॉर्ड कर चुके होते हैं और उसको अकाउंट को क्लोज भी कर चुके होते हैं, इसलिए हमेशा cash account debit to bad debts recover he entry record की जाती है।
आई बात आपको समझ में? तो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं अभी तक हमारे इस चीज़ के रिगार्डिंग कि हम अपनी बुक्स में accounting एंट्रीज कैसे रिकॉर्ड करते हैं और उसका ट्रीटमेंट किस तरह से शो करते हैं। सो, अब यहाँ पर हम बात करेंगे आ, कुछ बेसिक से पॉइंट्स के बारे में। जैसे कि मैंने आपसे बोला कि मैं एक चैप्टर स्टार्ट करूँगा रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स का। ऑल्दो मैं स्टार्ट कर चुका हूँ, लेकिन मैं कुछ बातें आपको हिंट की तरह बता के जाता, जाना चाहूँगा आज कि हमारा जो चैप्टर होगा पहला वो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर का होगा, और जो हमारी इलेवेंथ क्लास चैप्टर था ये वाला, उसके अंदर आपने कुछ एरर्स के नाम सुने हुए हैं, error of omission, error of commission, error of principle, compensating errors. वो चार तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है, लेकिन उसके अलावा हम और लेवल को आगे लेके जाएंगे। और जो मैं आपके साथ ये डिस्कस कर रहा हूँ ना, ये एक्चुअली में और कुछ नहीं, ये आपके वो पॉइंट्स थे जो आपको जर्नल एंट्री करते हो तो आपको मिलेंगे। मैं एक पहले पॉइंट को बोलूँ, एरर ऑफ ओमिशन को। एरर ऑफ ओमिशन का मतलब क्या कि आप कोई ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना भूल गए। अगर रिकॉर्ड करना भूल गए तो आपको उसे रिकॉर्ड करना होगा। तो जो हमने ये सीखा ये एक्चुअली में रिकॉर्ड ही तो कर रहे हैं। मैंने अभी तक आपके साथ इन दो CLASSES के अंदर कुछ एंट्रीज को रिकॉर्ड करना सिखाया है। आगे आने वाली हमारी CLASSES के अंदर भी यही होगा कि हम उन CLASSES को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, उन ट्रांजेक्शन को कैसे रिकॉर्ड करेंगे, उनके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। अभी रेक्टिफिकेशन एरर चैप्टर लिखकर मैं नाम नहीं स्टार्ट कराऊंगा, मैं आपको पहले पूरा बेसिक कराऊंगा, उसके बाद ही इसके रिगार्डिंग बात करेंगे। तो फिर आज तक के लिए इतना ही रखते हैं, अपने आगे आगे CLASSES के अंदर हम आगे शुरू करेंगे। सो जल्दी ही मिलेंगे। Thank you so much, bye bye, thank you.